हर हर महादेव, जय भोलेनाथ। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Dharm gyan ka marg में। आज हम बात करेंगे मेष राशि वालों के लिए 1 से 31 मई 2024 कैसा रहने वाला है। मई महीना आपके लिए क्या लेकर आ रहा है, हर विषय पर सटीक भविष्यवाणी। लास्ट में जानेंगे एक अचूक उपाय मई माह का, जिसे करके आप हर परेशानी से बच सकते हैं और अपने भविष्य में आगे बढ़ सकते हैं। सभी महत्वपूर्ण बातें इस वीडियो में हम लोग जानेंगे, इसलिए वीडियो को अंत तक आप लोग जरूर देखिएगा, जिससे कि आपको सारी जानकारी समझ में आ जाए। और ऐसे ही वीडियो देखने के लिए अगर अभी तक आप लोग चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके साथ ही घंटे को जरूर दबाइएगा, जिससे कि मेरे वीडियो के नए नोटिफिकेशन सबसे पहले आप लोगों तक पहुँचे। और कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव जय भोलेनाथ जरूर लिखिएगा, इनकी कृपा पाने के लिए। सदा भगवान भोलेनाथ और माता पार्वती की कृपा आप लोगों पर भी बनी रहे, मैं भी यही दुआ करूंगी। मेष राशि वाले करियर के दृष्टिकोण से यह मई का महीना आपके लिए अच्छा रहने की संभावना है। दसम भाव के स्वामी शनि महाराज पूरे महीने एकादश भाव में रहकर आपकी स्थितियों को प्रबल बनाएंगे, आपके लिए नए-नए अवसरों का निर्माण करेंगे। आपके वरिष्ठ अधिकारी भी आपके काम की प्रगति से संतुष्ट नजर आएंगे और उसके कारण आपको अच्छी पदोन्नति भी प्राप्त हो सकती है। बस आपको अहम भावना से ग्रसित होकर किसी को भी उल्टा सीधा नहीं कहना चाहिए और अपने काम से खुद को ही संतुष्ट करने की कोशिश करना चाहिए। ऐसा करने से आपको बहुत लाभ होगा। इस महीने आपको अपने विरोधियों और विशेषकर कुछ खास सहकर्मियों का भी ध्यान रखना होगा, क्योंकि वे पीठ पीछे आपकी बुराई कर सकते हैं। उनसे बचना आपको समस्याओं से बचा सकता है। व्यापार करने वाले जातकों के लिए यह महीना अच्छा रहेगा। सप्तम भाव के स्वामी शुक्र महाराज आपके प्रथम भाव में देवगुरु बृहस्पति और शनि देव की दृष्टि होगी। विदेशी माध्यमों से भी धन लाभ होने के योग बनेंगे। व्यापार में प्रगति होगी। इस महीने आप अपने व्यापार को नई दिशा दे पाएंगे। अगर आप व्यापार को विस्तार देना चाहते हैं तो उसके लिए महीने का उत्तरार्ध अधिक अच्छा दिखाई दे रहा है। यदि आपकी आर्थिक स्थिति को देखा जाए तो यह महीना आर्थिक तौर पर बड़े उतार चढ़ाव लेकर आ सकता है। द्वादश भाव में मंगल और राहु तथा बुध की युक्ति होने के कारण आपके खर्चे अप्रत्याशित रूप से बढ़ सकते हैं। आपको आर्थिक रूप से चुनौतियों का सामना करना पड़ सकता है। लेकिन अच्छी बात यह है कि पूरे महीने शनि महाराज आपके एकादश भाव में रहकर आपकी आर्थिक योजनाओं को बल देंगे। आपको धन प्राप्ति के नए स्रोत मिल सकते हैं और एक पक्का जरिया मिल सकता है, जिससे आपका धन आपके पास आता रहेगा। व्यापार से भी धन प्राप्ति के अच्छे योग बनेंगे।
महीने के उत्तरार्ध में सूर्य और शुक्र के द्वितीय भाव में जाने से भी धन लाभ होने के प्रबल योग बनेंगे। आप धन संचित करने में भी सफल हो सकते हैं और आपका बैंक बैलेंस बढ़ सकता है, लेकिन द्वादश भाव में है और आपका बैंक बैलेंस बढ़ सकता है, लेकिन द्वादश भाव में मंगल राहु का अंगारक दोष किसी भी तरह के अनियोजित निवेश को जोखिम भरा बताने के कारण उससे बचना ही आपके लिए बेहतर होगा। यह महीना स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से कुछ कमजोर रहने की संभावना है। आपके स्वामी मंगल महाराज द्वादश भाव में रहेंगे, वह भी राहु के साथ, जिससे स्वास्थ्य संबंधी समस्याएं परेशान कर सकती है। मंगल राहु का अंगारक दोष इसको और बढ़ा सकता है। बुध भी उनके साथ होने से आपको त्वचा संबंधी समस्याएं या किसी तरह के एलर्जी होने की संभावना बढ़ सकती है। इससे अधिक अनियमित रक्तचाप और रक्तचाप से जुड़ी अन्य समस्याएं भी आपको परेशान कर सकती है। इस दौरान वाहन सावधानी से आप चलाएं, क्योंकि किसी प्रकार की दुर्घटना होने की संभावना भी बन रही है। आपको सावधानी से ही आपकी समस्याओं से बचा जा सकता है। आपकी सावधानी ही आपको समस्याओं से बचा सकती है, इसलिए आपको थोड़ा सावधान रहने की भी ज़रूरत है। यदि आपके प्रेम जीवन की ओर देखा जाए तो पंचम भाव के स्वामी सूर्य महाराज प्रथम भाव के महीने की शुरुआत में रहेंगे, जिनके साथ शुक्र और बृहस्पति जैसे ग्रह भी विराजमान होंगे और वह सप्तम भाव पर दृष्टि डालेंगे। प्रेम संबंधों के लिए यह समय अच्छा समय रहेगा। आप अपने प्रीतम प्रेमी से विवाह रचाने में भी सफल हो सकते हैं, यानी कि आपका प्रेम विवाह भी हो सकता है। हालांकि मंगल के द्वादश भाव में होने से और राहु के साथ युक्ति बनाने के कारण तथा शनि के पंचम भाव पर दृष्टि डालने के कारण बीच-बीच में कहा सुनी और नोक-झोंक भी हो सकती है, लेकिन आपको प्रेम मजबूत रहेगा आपका, जिससे आप इन सभी परिस्थितियों से बाहर निकल सकते हैं। महीने के उत्तरार्ध में 14 मई को सूर्य वृषभ राशि में आपके द्वितीय भाव में आ जाएंगे और 19 मई को दूसरे भाव में आ जाएंगे। तब आप अपने प्रीतम प्रेमी से परिवार वालों की बातचीत करा सकते हैं। इससे आप अपने प्यार को एक अगले पड़ाव तक ले जाने में कामयाब रहेंगे। विवाहित लोग जातकों के लिए महीने की शुरुआत अच्छी रहेगी, क्योंकि गुरु शुक्र ग्रह का प्रभाव होने से आप और आपके जीवन साथी के मध्य अच्छा सामंजस्य देखने को मिलेगा। शुक्र के प्रथम भाव से सप्तम भाव को देखने के कारण संबंधों की बढ़ोतरी होगी, लेकिन प्रथम भाव में सूर्य के उपस्थिति होने के कारण आप अहम भावना से ग्रसित होकर अपने जीवन साथी को बुरा भला भी कह सकते हैं, जिससे उन्हें बुरा लग सकता है। बुध, राहु और मंगल द्वादश भाव में रहकर भी परेशानियां खड़ी करेंगे और मंगल की सप्तम भाव पर दृष्टि जीवन साथी और आपके बीच झगड़ा भी करा सकती है, इसलिए आपको सावधानी बरतनी होगी। हालांकि 14 मई को सूर्य के दूसरे भाव में चले जाने से इन परेशानियों में कुछ कमी आएगी और आपसी प्रेम भी बढ़ेगा। यहाँ पर भी थोड़ा सावधान रहें, अपना वैवाहिक जीवन अच्छा से चलाने में आप कामयाब रहेंगे, सावधानी से चलेंगे तो। परिवार के दृष्टिकोण से यह महीना अच्छा रहने की संभावना है। दसम भाव के स्वामी शनि महाराज एकादश भाव में विराजमान रहेंगे। बृहस्पति, शुक्र और सूर्य प्रथम भाव में रहेंगे। द्वितीय भाव के स्वामी शुक्र का प्रथम भाव में होना पारिवारिक और कुटुंब के लोगों के बीच अच्छा सामंजस्य दिखाई दे रहा है। हालांकि आप थोड़े से अभिमानी हो सकते हैं और कुछ ऐसे शब्द और कुछ ऐसी बातें कर सकते हैं जो आपके परिवार वालों को बुरी लग सकती है, लेकिन देवगुरु बृहस्पति आपको इन समस्याओं से बचाने में योगदान देंगे और आपको सही गलत की पहचान कराएंगे, इसलिए आपको थोड़ा सा समझना चाहिए। 14 मई को सूर्य वृषभ राशि में आपके दूसरे भाव में चले जाएंगे, जिससे आपकी वाणी में थोड़ी कड़वाहट बढ़ जाएगी, इसलिए आपको थोड़ी सी सावधानी रखनी चाहिए यहाँ पर भी, और किसी को भी उल्टा सीधा बोलने से बचना चाहिए। माता पिता का स्वास्थ्य उत्तम रहने की प्रबल संभावना है, जिससे आपकी चुनौतियों में कमी आएगी। तीसरे भाव के स्वामी बुध महीने की शुरुआत में राहु और मंगल के साथ साथ द्वादश भाव में पीड़ित अवस्था में रहेंगे, लेकिन 10 तारीख को यानी कि 10 मई को आपके प्रथम भाव में आ जाएंगे। इससे महीने की शुरुआत आपके भाई बहनों के लिए कठिन होगी, लेकिन महीने के मध्य में स्थितियों में सुधार होना शुरू हो जाएगा। महीने के अंतिम दिन यानी कि 31 मई को बुध वृषभ राशि में आपके द्वितीय भाव में आ जाएंगे, जिससे भाई बहन आपको बहुत ज़्यादा सहयोग देने लगेंगे। इस महीने उनके बाहर जाने के भी योग बन सकते हैं। सारी बातें क्लियर हो गई कि कहाँ आपको लाभ मिलेगा और कहाँ आपको सावधान रहना चाहिए। अब चलिए जानते हैं कि आपको क्या उपाय करना चाहिए इन सभी परेशानियों से बचने के लिए और अपने जीवन में, अपने भविष्य में आगे बढ़ने के लिए। अपनी मेहनत, अपने बिजनेस व्यापार के साथ साथ इस उपाय को जरूर करें। आपको प्रत्येक मंगलवार को गुड़ के लड्डू बनाकर गौ माता को खिलाना चाहिए। प्रतिदिन सूर्यदेव को तांबे के लोटे से हल्दी और अक्षत डालकर जल चढ़ाना चाहिए। बृहस्पतिवार के दिन अपने मस्तक पर हल्दी या केसर का तिलक अवश्य लगाना चाहिए। मई माह का यह उपाय आपको हर परेशानी से छुटकारा दिलाएगा और आप अपने जीवन में आगे जरूर बढ़ेंगे। उम्मीद करती हूँ कि यह वीडियो आपको पसंद आएगी। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। दोस्तों, आप लोगों का एक लाइक हमारे हिम्मत को बढ़ा देती है, हमें बहुत अधिक प्रेरणा मिलती है। और जानकारी पसंद आए तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर कीजिएगा, जिससे कि लोगों को भी लाभ मिले। कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव जय भोलेनाथ जरूर लिखिएगा इनकी कृपा पाने के लिए। फिर मिलती हूँ एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय, धन्यवाद।